Hi everyone, it's me Anjali Verma, your educator. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हिंदी की प्रिपरेशन हमें कैसे करनी है आखिरी के डेज में जो हमारे पास बचे हुए हैं। तो सबसे पहले हम लोग सिलेबस को देख लेते हैं, सिलेबस ओवरव्यू कर लेते हैं। सबसे पहली है आरोह, दूसरी है वितान और तीसरी है अभिव्यक्ति और माध्यम की, ठीक है। सो ये तीनों की ही हमें प्रिपरेशन करनी है तीनों बुक्स की हेल्प से। अब इसमें कुछ डिलीटेड भी है, तो आरोह में काव्य खंड में ये दोनों डिलीटेड हैं, गद्य खंड में ये दोनों डिलीटेड हैं और वितान में एन फ्रैंक डायरी के पन्ने ये डिलीटेड हैं, विच मीन्स ये आपको नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। इनके अलावा जितने भी चैप्टर्स हैं या पोएम्स हैं उनको आपको प्रिपेयर करना है। तो सिलेबस तो आई थिंक समझ में आ गया होगा, वेरी सिंपल। अब हम एक बार सिलेबस सॉरी जो सैम्पल पेपर है उसका पैटर्न देख लेते हैं, ठीक है। तो आपको पता है टोटल जो पेपर आता है वो एटी मार्क्स का होता है, जो बाकी ट्वेंटी मार्क्स हैं वो स्कूल के थ्रू ही जाते हैं। तीन घंटे का हमारा पेपर रहता है। अब कौन कौन से सेक्शंस में किस किस टाइप के क्वेश्चंस हैं, तो पहले खंड अ है हमारा। यहाँ पे आपको पता है अपठित जो हमारे पास गद्यांश पद्यांश होते हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पे देखो एक अपठित गद्यांश आएगा, इस पे आधारित दस क्वेश्चंस आएंगे, ये बहुविकल्पीय हैं, इसका मतलब एमसीक्यूज। उसके बाद एक अपठित पद्यांश भी आएगा यानी कि पोयम, ठीक है। ये हमारे पास अनसीन पैसेज है और ये अनसीन पोयम है, इसके बेसिस पे भी पांच एमसीक्यूज आएंगे। उसके बाद सेकंड देखो, यहाँ पे जो अभिव्यक्ति और माध्यम वाली बुक है उसके बेसिस पे क्वेश्चंस आए हैं और ये भी हमारे पास बहुविकल्पीय हैं और यहाँ पर से पांच नंबर के क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। फिर देखो यहाँ पर आरोह जो है हमारे पास बुक, उसमें से पठित काव्यांश यानी कि जो हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है उससे एक काव्यांश आ जाता है और एक गद्यांश आ जाता है एंड उसके बेसिस पे हमें क्वेश्चंस आंसर करने होते हैं। तो यहाँ पर भी ये एमसीक्यूज हैं। उसके बाद फोर्थ अगर हम देखें तो इसमें भी वितान से बहुविकल्पीय प्रश्न आने वाले हैं, तो ये हो गया। उसके बाद खंड ब की बात कर लेते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे अभिव्यक्ति और माध्यम जो हमारे पास किताब है उससे काफी क्वेश्चंस आते हैं। रचनात्मक लेखन लिखना आपको आना चाहिए, कहाँ से प्रिपेयर करना है, कौन कौन से चैनल्स हैं, सब बताने वाली हूँ। पहले जल्दी से सैम्पल पेपर को एक बार एनालाइज कर लेते हैं। तो ये लिखना आपको आना चाहिए। देखो छह नंबर का है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. उसके बाद यहाँ पर आपको क्वेश्चंस पूछे गए हैं, विकल्प यहाँ पर आपको गिवन रहेंगे, ठीक है, यहाँ पर भी एंड इवन यहाँ पर भी। तो अगेन ये जो अभिव्यक्ति और माध्यम है इसको छोड़ना नहीं है, इसकी भी प्रिपरेशन अच्छे से करनी है। बहुत बच्चे इसको छोड़ देते हैं, सिर्फ वितान और जो दूसरी बुक है हमारे पास आरोह, बस उसी को देखते हैं, इसको छोड़ देते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, जैसे काव्यखंड पर आधारित यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे। तीन प्रश्नों में से कोई दो आपको करने होते हैं और ये हमारे पास तीन मार्क्स के होते हैं, सो टोटल छह मार्क्स हो गए। सेम यहाँ पर भी हमारे पास रहेगा, यहाँ पे टू मार्क के क्वेश्चंस रहते हैं, सो फोर मार्क टोटल हो गए। यहाँ पे गद्य खंड से आएंगे, ठीक है, ये काव्य खंड था, ये गद्य खंड हो गया, सेम वही पैटर्न है, सिक्स एंड फोर मार्क्स, ठीक है। फिर वितान के पाठों पर आधारित तीन प्रश्नों में से किन्हीं अगेन दो क्वेश्चंस का हमें आंसर करना होता है, ये भी चार नंबर का होगा। टोटल हो गए एटी मार्क्स और बाकी ये जो ट्वेंटी मार्क्स हैं ये जाते हैं हमारे स्कूल से।
तो इनकी हमें प्रिपरेशन कैसे करनी है? सबसे पहले तो it is very very important कि आप लोग समरी वीडियोस देख लो, क्योंकि अभी चैप्टर रीडिंग का उतना ज़्यादा आपको टाइम नहीं मिलेगा, तो समरी वीडियोस देख लेना। चैनल्स कौन कौन से हमें प्रेफर करने हैं, एकलव्य स्टडी पॉइंट भी काफ़ी अच्छा चैनल है, हिंदी अध्यापक, और इसके अलावा भी अगर कोई और चैनल है जहाँ से आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो तो आप लोग डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। समरी वीडियोस आप लोगों ने जैसे ही देख ली हैं, क्वेश्चंस आप लोग को ज़रूर देखने हैं जो कि आपके बुक में गिवन है, चाहे आरोह है, चाहे वितान में या फिर अभिव्यक्ति और माध्यम में, तो आपको ज़रूर एक बार जो भी क्वेश्चंस वगैरह हैं वो देख लेने हैं, ठीक है। सैम्पल पेपर्स और प्रीवियस ईयर्स ज़रूर करना, पाँच प्रीवियस ईयर्स करना और दस सैम्पल पेपर्स आप लोग ज़रूर कर लेना, क्योंकि पैटर्न थोड़ा सा डिफरेंट है। पहले से जैसे हम हिंदी के एग्जाम्स देते थे तो वहाँ पर इतने ज़्यादा एमसीक्यूज नहीं आते थे, इतना वेरिएशन नहीं था, बट अभी जो पैटर्न है उसमें एमसीक्यूज भी हैं, उसमें हमें नॉर्मल क्वेश्चंस के आंसर भी लिखने हैं, तो इसीलिए आपको सैम्पल पेपर्स ज़रूर देखने पड़ेंगे। एंड रिटन प्रैक्टिस करो, क्योंकि हिंदी में बहुत ज़्यादा हम मिस्टेक्स कर देते हैं, मात्राओं की मिस्टेक होती है, हमें सही तरीके से लिखना नहीं आता है, फ्रेम नहीं करना आता है हमें सेंटेंस, तो ये सारी चीज़ें भी आपको देखनी है जिसके लिए रिटन प्रैक्टिस रिक्वायर्ड होगी ही होगी। सो, ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करनी है। आई होप कंप्लीट आपको हिंदी में क्या हमारे पास सिलेबस है, क्या पैटर्न है, कहाँ से प्रिपरेशन करनी है, सब कुछ समझ में आ गया होगा। So that is it for this video. हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care and all the very best.